Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हमारा चैप्टर रहेगा राजस्थानी चित्रकला शैली। तो चित्रकला जो है राजस्थान में हमें देखने को मिलती है, चाहे हम बात कर लें हवेलियों की, मंदिरों की, महलों की दीवार जो होती हैं वहां पर चित्र जो है वो हमें देखने को मिलते हैं। इसके साथ में ही जो चित्रकार होते थे वह विभिन्न प्राकृतिक रंगों का यूज करके और उन चित्रों को और भी ज्यादा सुंदर बनाया करते थे। तो कौन सा चित्र जो है वह सबसे पुराना है, किस शैली में बना हुआ है, इस तरीके के क्वेश्चन जो है इस चैप्टर में से आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, और राजस्थानी चित्रकला की तो विशेषता यही रही है कि यहाँ पर जो लोक जीवन है, लोगों का जो जीवन था, समाज में किस तरीके से वो रहते थे, वो सभी जो है चित्रों के माध्यम से चित्रकारों ने दर्शाया। और कहीं पर जो नारी चित्रण है, नारी सौंदर्य का जो चित्रण है, वह देखने को मिलता है राजस्थानी चित्रकला के अंदर। ठीक है, इनमें कौन-कौन सी शैलियों का प्रयोग किया गया है वही हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अब हम नोट्स के माध्यम से पढ़ेंगे कि कौन-कौन सी चीजें आपके एग्जाम में आ सकती हैं। बिल्कुल यहाँ पर जो भी पॉइंट लिखे हुए हैं सभी इंपॉर्टेंट हैं और इतने अच्छे तरीके से ऑथेंटिक बुक से बनाए हुए हैं, आपके एग्जाम में यहीं से प्रश्न जो है वो आने वाले हैं। तो देखिए, नामकरण जो है एच सी मेहता ने हिंदू शैली कहा। राजस्थानी चित्रकला को एच सी मेहता ने क्या कहा? हिंदू शैली कहा। एग्जाम में ये आपके पूछा जाएगा। ब्राउन ने क्या कहा? राजस्थानी चित्रकला को राजपूत कला कहा। क्या कहा? राजपूत कला कहा। नेक्स्ट देखिए, आनंद कुमार स्वामी ने सबसे पहले 1916 में अपनी पुस्तक राजपूत पेंटिंग्स में राजपूत चित्रकला का वैज्ञानिक विभाजन किया। तो एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछा जाएगा कि किसने राजपूत चित्रकला का वैज्ञानिक विभाजन किया? तो आनंद कुमार स्वामी ने किया। उनकी पुस्तक का क्या नाम है? राजपूत पेंटिंग्स है। रामकृष्ण दास ने राजस्थानी चित्रकला शैली नाम दिया। तो देखिए, बिल्कुल राजस्थानी चित्रकला शैली जो है इसे राजस्थानी चित्रकला शैली हूबहू यही नाम देने वाले कौन हैं? रामकृष्ण दास हैं। याद रखेंगे इसे बहुत अच्छे से। राजस्थान के सर्वाधिक प्राचीन चित्रित ग्रंथ जैसलमेर के जिन भद्र सूरी ग्रंथ भंडार से 1060 ईस्वी के प्राप्त हुए हैं, जिनमें से देखिए कौन-कौन से हैं। एक है ओध नियुक्ति वृत्ति और दूसरा है दस वैकालिका सूत्र चूर्णी। तो ये चीज जो है वो बहुत अच्छे से याद रखिएगा कि राजस्थान के जो सबसे प्राचीन चित्रित ग्रंथ जो हैं 1060 ईस्वी के प्राप्त होते हैं।
किस भंडार से? जैसलमेर के जिन भद्रसूरी ग्रंथ भंडार से, ठीक है। उसके बाद जो है 1500 ईस्वी के आसपास जो राजस्थानी चित्रकला का हमें शुद्ध रूप जो है वो देखने को मिलता है। राजस्थानी चित्रकला की जन्मभूमि जो है वो मेवाड़ को माना जाता है, क्योंकि मेवाड़ में जो चित्रकला प्रारंभ हुई थी वो अजंता चित्रशैली से पूरी तरह से प्रभावित हुई थी, ठीक है। और राजस्थानी चित्रकला पर प्रारंभ में देखिए जैन शैली जो है उसका प्रभाव देखने को मिलता है। तो यहाँ जैसलमेर के जिन भद्रसूरी ग्रंथ भंडार से 1060 ईस्वी के जो चित्र प्राप्त हुए हैं, जो कि राजस्थान के सर्वाधिक प्राचीन चित्रित ग्रंथ कहलाते हैं। कौन कौन से हैं दोबारा से देखिए, ओध नियुक्तिवृत्ति और दूसरा है दस वैकालिका सूत्र चूर्णी, ठीक है। और ये कहाँ भंडार मिले हैं? जैसलमेर में। तो इस चीज को ध्यान रखें। राजस्थानी चित्रकला शैली का जो प्रारंभिक केंद्र रहा है वह मेवाड़ या जिसे मेदपाट कहते हैं। तो मैंने आपको बताया कि ये पूरी तरीके से अजंता चित्र शैली जो है उससे प्रभावित रहा है। उसके बाद ही 1916 ईस्वी में आनंद कुमार स्वामी जो हैं उन्होंने वैज्ञानिक विभाजन किया था राजस्थानी चित्रकला का, जो कि मैंने आपको बताया कि उनकी बुक का क्या नाम था, राजपूत पेंटिंग्स। अब हम पढ़ेंगे कि कौन-कौन सी शैलियां हैं या प्रमुख स्कूल कौन-कौन से हैं राजस्थानी चित्रकला के। तो एग्जाम में शैलियां ना होकर शब्द स्कूल हो तब भी आप कंफ्यूज नहीं होंगे, ये पेंटिंग्स की बात ही हो रही है। प्रमुख शैलियां या स्कूल, सबसे पहले है मेवाड़ स्कूल, सेकंड है मारवाड़ स्कूल या मारवाड़ शैली, थर्ड है ढूंढाड़ स्कूल या ढूंढाड़ शैली और फोर्थ है हाड़ौती स्कूल या हाड़ौती शैली। तो थोड़ा सा देखिए यहाँ मैप में, तो देखिए जो राजस्थान का पश्चिमी भाग है वह मारवाड़ में आता है। तो मारवाड़ शैली के अंदर कुछ उपशैलियां रही हैं। जैसलमेर शैली है, किशनगढ़ उपशैली है, जोधपुर उपशैली है, बीकानेर उपशैली है और अजमेर उपशैली है। तो मैंने यहाँ पर उपशैली क्यों लगाया, क्योंकि जब हम मारवाड़ शैली के अंतर्गत बात करेंगे तो हम इनको उपशैलियां बोलेंगे, और जब हम डायरेक्ट बात करेंगे जैसलमेर शैली, जब ये शैली कहलाएगी, ठीक है, यानी जैसलमेर शैली के अंतर्गत कौन-कौन सी विशेषताएं हैं, तो ये उपशैली ना होकर ये क्या रहेगी, जैसलमेर शैली। लेकिन जब हम ये कहेंगे कि मारवाड़ शैली के अंतर्गत जो उपशैली है किशनगढ़ शैली, इसमें कौन सी बात प्रमुख रही है, तो ये चीज आप थोड़ा ध्यान में रखिएगा। कहीं आपको उपशैली लिखा होगा, कहीं शैली लिखा होगा, तो कंफ्यूज नहीं होना है। दूसरा देखिए, मेवाड़ शैली राजस्थानी चित्रकला का प्रारंभिक और मौलिक रूप से मेवाड़ शैली में मिलता है, जिसमें चावंड उपशैली है, उदयपुर शैली, नाथ द्वारा शैली और देवगढ़ शैली। तो यहाँ क्वेश्चन जो है इसी तरीके का एग्जाम में आएगा कि उदयपुर शैली जो है किस शैली के अंतर्गत आती है, उदयपुर उपशैली किस शैली के अंतर्गत आती है। तो ऑप्शन होगा मेवाड़, मारवाड़, ढूंढाड़ या हाड़ौती शैली। तो आंसर रहेगा मेवाड़ शैली। इसके बाद देखिए हाड़ौती शैली, इसमें दो उपशैलियां रही हैं, कोटा शैली और बूंदी शैली। ठीक है, ढूंढाड़ शैली जो है इसमें आमेर शैली आएगी, जयपुर शैली आएगी, अलवर शैली आएगी या उनियारा शैली आएगी। तो चलिए अब हम इनको एक एक करके पढ़ेंगे, किस शैली में क्या-क्या विशेषताएं रही हैं, कौन-कौन से चित्र जो है वो प्रमुख रहे हैं। तो सबसे पहले है मेवाड़ स्कूल या मेवाड़ शैली। तो देखिए मेवाड़ स्कूल या मेवाड़ शैली, तो राजस्थानी चित्रकला का जो प्रारंभिक है वो यहीं से माना जाता है। मैंने आपको बताया था कि चित्रकला की दृष्टि से, राजस्थानी चित्रकला की दृष्टि से जन्मभूमि रही है मेदपाट या मेवाड़, ठीक है, जो कि अजंता चित्रकला शैली से पूरी तरह से प्रभावित रही है। तो यहाँ का जो सबसे पहला चित्रित ग्रंथ रहा है 1260 ईस्वी का, और इस समय महाराज थे रावल तेज सिंह। तो रावल तेज सिंह के समय में ये चित्रित किया गया था श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी कमल चंद्र के द्वारा। तो इस चीज को आप बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा, कई बार एग्जाम में ये पूछा भी गया है कि मेवाड़ शैली के अंतर्गत 1260 ईस्वी में रावल तेज सिंह के समय का सबसे प्रथम चित्रित ग्रंथ कौन सा है? श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी। और यही शैली जो है मोकल के समय में देलवाड़ा में लिखी गई सुपासनाह चरियम, तो इस ग्रंथ में दर्शाई गई, जो कि 1423 ईस्वी में, और इसे किसने बनाया? हीरानंद ने बनाया था। यानी मोकल के समय में भी हमें मेवाड़ शैली के अंतर्गत चित्रकला जो है वो देखने को मिलती है, ऐसे चित्रित ग्रंथ जो है वो वहां पर बनाए गए। नेक्स्ट है कि राणा कुंभा का भी योगदान रहा। तो कौन नहीं जानता कि महाराणा कुंभा का काल जो है वो कलाओं के उत्थान की दृष्टि से स्वर्णिम माना जाता है। तो यहाँ राणा कुंभा जो है इनका भी योगदान रहा था मेवाड़ शैली के अंतर्गत। तो राजस्थान में चित्रकला का जनक जो है माना जाता है राणा कुंभा को। याद रखेंगे, राजस्थान में चित्रकला का जनक किसे माना जाता है? राणा कुंभा को। और वहीं यदि पूछ ले कि राजस्थान में चित्रकला का आधुनिक जनक किसे माना जाता है, तो कुंदन लाल मिस्त्री को माना जाता है। ठीक है, पॉइंट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे।
राणा जगत सिंह फ़र्स्ट का काल स्वर्ण काल रहा है मेवाड़ में। तो इस चीज़ को ध्यान दें कि जो राणा कुंभा हैं, वो चित्रकला के जनक माने जाते हैं राजस्थान में, क्योंकि यहाँ कलाओं का उत्थान उनके समय हुआ था। तो इसीलिए उत्थान की दृष्टि से स्वर्णिम युग कहा जाता है राणा कुंभा के समय को। लेकिन मेवाड़ में राणा जगत सिंह फ़र्स्ट का काल स्वर्ण काल रहा। ये तो रहे थे प्रारंभिक के समय में, उत्थान की दृष्टि से स्वर्णिम युग कहा जाता है राणा कुंभा के समय को। अब देखिए राणा जगत सिंह प्रथम के समय में मेवाड़ में राजमहलों में चितेरों की ओवरी का निर्माण करवाया गया। चितेर क्या होते हैं? जो चितेरे होते हैं वो चित्रकार होते हैं, ठीक है? और ओवरी क्या होता है? यानी वो स्थान जहाँ पर चित्र बनाए जाते हैं। तो चित्रकारों के रहने की जगह जहाँ चित्र बनाए जाते हैं, ऐसा निर्माण करवाया गया, जिसे कहा गया चितेरों की ओवरी, और जिसे तस्वीरा रो कारखानों कहा गया। ऐसा कारखाना जहाँ क्या बनाई जा रही है? तस्वीरें बनाई जा रही हैं, ठीक है? याद रखेंगे, राणा जगत सिंह प्रथम का काल स्वर्ण काल रहा मेवाड़ में, क्योंकि उन्होंने राजमहलों में चित्रकारों के रहने की व्यवस्था जो है वो करवाई, और जिसे कहा गया तस्वीरा रो कारखानों। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो पॉइंट है, मेवाड़ में ही कलीला दमना मेवाड़ चित्र शैली के दो प्रमुख पात्र रहे हैं, यानी ये दो जो है पात्र रहे हैं मेवाड़ चित्र शैली में। चित्रों में दर्शाया गया है कि कलीला जो है ये जो है अच्छा है और दमना जो है ये बुरी प्रवृत्ति का है। तो ऐसे जो पात्रों का उल्लेख किसमें किया गया है? मेवाड़ चित्र शैली में। एग्जाम में ऐसे आएगा कि कलीला और दमना किस चित्र शैली के दो प्रमुख पात्र हैं, जैसे कि एक विलन होता है और एक हीरो होता है, उसी तरीके से कलीला और दमना ऐसे पात्र रहे हैं मेवाड़ चित्र शैली के। अब मेवाड़ चित्र शैली जो है इसमें सबसे प्रमुख क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, तो ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। जो मेन जो विशेषता होती है वही पूछी जाती है, क्योंकि देखिए पशु पशु पक्षियों का जो चित्रण है वो हर शैली में आपको देखने को मिलेगा, लेकिन कई जो शैलियां होती हैं जिसमें केवल स्त्री चित्रण उसी का वर्णन किया जाता है। कई शैलियां जो होती हैं कुछ खास होती हैं जिसमें जैसे हाथी का ही चित्रण किया जाता है। तो इस तरीके से जो अलग से जो बातें होती हैं वही एग्जाम में पूछ ली जाती है। जैसे कदम के वृक्ष की प्रधानता जो है रही है मेवाड़ चित्र शैली के अंतर्गत, और पशु पक्षी जो कि आपको सभी शैलियों में देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी विशेषता है हाथी के चित्र। हाथी के चित्र जो है वो हमें कहाँ मिलते हैं? मेवाड़ चित्र शैली के अंतर्गत। और देखिए जो घोड़े होते हैं उनके चित्र तो आपको सभी शैलियों में लगभग मिल ही जाएंगे। तो एग्जामिनर क्वेश्चन ऐसे पूछता है कुछ हटके, यानी इसमें आपको सबसे बड़ी विशेषता क्या मिली?
कि इस चित्र शैली के दो पात्र जो हैं, कलीला और दमना, इसके बाद इसमें हाथी के चित्र मिलते हैं और यहाँ पर लाल रंग की प्रधानता जो है वह रही है। यानी लाल रंग तो सर्वाधिक यूज़ हुआ है, बाकी रंग भी यूज़ हुए हैं, जैसे पीला भी यूज़ हुआ है, लेकिन लाल रंग जो है वो सबसे ज़्यादा यहाँ पर यूज़ किया गया है। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन बनता है चित्रकला शैली के अंतर्गत, वो है प्रमुख चित्रकार। और यहाँ से लगभग क्वेश्चन जो है वो हर बार ही आता है, हर बार पूछा जाता है कि ये किस चित्र शैली के चित्रकार हैं, ठीक है, ये किससे संबंधित हैं, मेवाड़ से, मारवाड़ से, ऐसे पूछा जाएगा, या नाथ द्वारा शैली, उदयपुर शैली से संबंधित है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो मेवाड़ चित्र शैली जो है इसके प्रमुख चित्रकार रहे हैं साहिबदीन, कृपाराम, मनोहर, उमरा। तो ये आप याद रखेंगे, ठीक है, साहिबदीन, कृपाराम, मनोहर, उमरा और महाराणा संग्राम सिंह सेकंड के समय नूरुद्दीन चित्रकार था, जिसने पंचतंत्र किसकी है, विष्णु शर्मा के द्वारा लिखी गई है, जिसमें बच्चों की कहानियाँ हैं, तो इनके द्वारा लिखी गई है, इस पर अनेक चित्र बनाए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मेवाड़ शैली के अंतर्गत महाराणा संग्राम सिंह सेकंड के समय में कौन सा चित्रकार था, नूरुद्दीन चित्रकार था। और पंचतंत्र पर अनेक चित्र किसने बनाए, नूरुद्दीन ने बनाए। तो मेरे साथ ही रिपीट करिए कि महाराणा जो संग्राम सिंह सेकंड थे उनके समय में जो प्रसिद्ध चित्रकार था नूरुद्दीन, तो उसने पंचतंत्र जो है उस पर अनेक चित्र बनाए थे, ठीक है, याद रखेंगे। उसके बाद जगत सिंह प्रथम के समय में देखिए रागमाला, गीत गोविंद, रसिक प्रिया, भगवत पुराण, तो इस पर चित्र जो है वो बनाते हैं साहिबुद्दीन, ठीक है, भगवत पुराण में। और उसके बाद रामायण जो है उसमें मनोहर ने इत्यादि ने चित्र बनाए। तो रामायण में चाहे वह है लव कुश हैं या राम लक्ष्मण हैं, तो इनके ऊपर जो है चित्र बनाते हैं मेवाड़ शैली के अंतर्गत ये चित्रकार। तो कौन-कौन से इसमें चित्रकार हैं, साहिबुद्दीन है, कृपाराम है, मनोहर है, उमरा है और नूरुद्दीन है। तो ये पाँच चित्रकार के नाम आप रट लें मेवाड़ शैली के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट जो है मेवाड़ की जो उपशैलियाँ हैं, जो कि मैंने आपको डायग्राम के द्वारा बताई थी कि मेवाड़ की उपशैली जो है वो कौन-कौन सी है, उदयपुर शैली है, नाथ द्वारा शैली है, देवगढ़ शैली है।
तो सबसे पहले देखेंगे नाथ द्वारा शैली, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए चित्रकला जो है इसमें से प्रश्न जो है वो हर बार आता है, चाहे आपका REET का एग्जाम हो, आपका second grade का एग्जाम हो, चाहे फर्स्ट ग्रेड का एग्जाम हो, ठीक है। तो ये चीजें जो है वो कैसे याद होती हैं, देखिए उस मूवी की तरह याद होती हैं जो कि आपको कभी भी पूछ लिया जाए कि इस मूवी में यहाँ पर ऐसा हुआ था, उसके बाद क्या हुआ, तो आप लोग झट से बता देते हो कि ऐसा हुआ था, क्योंकि आप बहुत शिद्दत से उसे देख रहे होते हैं या एक दो बार आपने वो मूवी देख ली होती है। तो उसी तरीके से ये सभी पढ़ाई भी इसी तरीके से होती है। यदि आप एक बार वीडियो सुन लेते हैं और उसके बाद पीडीएफ में इन्हें पढ़ लेते हैं तो कुछ चीजें तो आपको वैसे ही याद हो जाती हैं, ठीक है। दो या तीन बार पढ़ने पर आप लोगों को ये चीजें बहुत अच्छे से याद हो जाएंगी। तो नाथ द्वारा जो शैली है उसमें राज सिंह का समय स्वर्ण काल या उद्भव माना जाता है। एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि नाथ द्वारा शैली का स्वर्ण काल जो है वह किसके समय को माना जाता है? राज सिंह के समय को माना जाता है। इसमें जो प्रमुख चित्रकार रहे नाथ द्वारा शैली के वो रहे नारायण, चतुर्भुज, घासीराम और उदयराम। तो देखिए लगभग जो है वो भगवान के नाम जो है इनसे जुड़ रहे हैं। राम राम जुड़ रहा है, नारायण ये भी भगवान का नाम है, चतुर्भुज भी भगवान का नाम है। और नाथ द्वारा, नाथ कौन है? शिव हैं, तो नाथ द्वारा नाम ही नाथ द्वारा है, तो इनके जो चित्रकार हैं वह भी भगवान के नाम से संबंधित है। तो इस तरीके से भी ट्रिक बनाकर जो है आप चित्रकारों के नाम तो याद रख ही सकते हैं। रंग जो है हरा और पीला जो है इस शैली की विशेषता रही है। तो यहाँ भगवान कृष्ण, माता यशोदा, गाय, ग्वाले इत्यादि के चित्र जो है हमें देखने को मिलते हैं। तो नाथ द्वारा शैली तो आपको यूं ही याद हो जाएगी और अभी याद हो गई होगी कि यहाँ पर जो है आप लोगों को भगवान से संबंधित सारी चीजें मिलेंगी। चित्रकार जो है वह भी आपको इस तरीके के नाम के मिल रहे हैं, चित्र भी आपको भगवान के ही मिल रहे हैं, ठीक है। बस याद रखना है कि राज सिंह का समय जो है नाथ द्वारा शैली का स्वर्ण काल व उद्भव रहा है। और इसमें जो विशेषताएं और भी हैं, केले के वृक्ष की प्रधानता है, जो आप देखते हैं कि भगवान की कहीं तस्वीर भी देखते हैं आप तो वहां पर आपको जो केले का वृक्ष जो है वो भी दिखाई लगभग दे ही जाता है। पिछवाई चित्र आपको देखने को मिलेंगे, यानी भगवान की जो चित्र जो बनाया जाता है उसके पीछे जो है वहां पर भी अंकन जो है बहुत अच्छे से चित्रकारी जो है वह होती है, यानी पिछवाई यानी कि पीछे, भगवान की कोई भी तस्वीर है उसके पीछे। तो इस शैली का उद्भव श्रीनाथ जी की स्थापना के समय से ही माना जाता है, 10 फरवरी सोलह सौ बहत्तर ईस्वी को। तो आई होप आपको याद हो गया होगा नाथ द्वारा शैली। और मेवाड़ शैली भी आप लोगों को लगभग याद ही हो गई होगी कि हमने पढ़ा था कि श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी नामक चित्रित ग्रंथ जो है, वह प्रथम चित्र है, तेज सिंह के राज्यकाल का चित्र रहा है मेवाड़ शैली के अंतर्गत, ठीक है? और उसके बाद हमने वहाँ पर देखा था कि कलीला और दमना जो है वो मेवाड़ चित्र शैली के दो प्रमुख पात्र रहे थे। वहाँ पर हमने हाथी का चित्र जो है उसकी विशेषता है, लाल रंग का यूज़ करते हैं। और क्या था कि राणा जगत सिंह प्रथम का काल जो है वो स्वर्ण काल रहा है मेवाड़ में, क्योंकि राजमहलों में चितेरों की ओवरी का निर्माण करवाते हैं। कौन? राणा जगत सिंह प्रथम, जिसे क्या कहा गया? तस्वीरारो कारखानों। ठीक है? नेक्स्ट देखिए मेवाड़ की जो उपशैली है वह है देवगढ़ शैली। तो इसका उद्भव जो है द्वारिका दास चूंडावत के समय का है, द्वारिका दास चूंडावत के समय का। और श्रीधर अंधारे इस शैली को प्रकाश में लाए थे, यानी सभी लोगों को जानकारी मिली थी इनके ही द्वारा। श्रीधर अंधारे जो है इस शैली को जो है बाहर निकाल कर लाए थे, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि भाई किसी के समय जो है उस चीज को जो है वो बनाया गया, लेकिन सभी को वो चीज किसने दिखाई? तो श्रीधर अंधारे ने देवगढ़ शैली जो है इसको प्रकाश में लेकर आते हैं और इस शैली में पीला रंग जो है उसकी प्रधानता देखने को मिलती है। मेवाड़ शैली जो है उसमें लाल रंग की प्रधानता देखने को मिलती है। नाथ द्वारा शैली देखा हमने, उसमें हरे और पीले रंग की प्रधानता देखने को मिलती है और देवगढ़ शैली जो है इसमें पीले रंग की प्रधानता देखने को मिलती है। इसका अर्थ ये नहीं है कि और रंग जो है इसमें यूज नहीं होते हैं, रंग जो है वो यूज होते हैं सभी, लेकिन यहाँ जो प्रधानता है यानी सर्वाधिक उस रंग का प्रयोग किया गया है। देवगढ़ शैली में पीले रंग का प्रयोग किया गया है। मारवाड़, जयपुर और मेवाड़ की मिश्रित शैली है देवगढ़ शैली। इंपॉर्टेंट लाइन है, एग्जाम में पूछी जाएगी कि कौन सी शैली जो है मारवाड़, मेवाड़ और जयपुर की मिश्रित शैली है, तो वह है मेवाड़ शैली के अंदर देवगढ़ उपशैली, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिए चावंड शैली। कई बार एग्जाम में चावंड शैली से संबंधित प्रश्न आया है। जब भी महाराणा प्रताप का कोई क्वेश्चन आता है तो उनसे संबंधित रहता है चावंड शैली। तो महाराणा प्रताप के समय का माना जाता है चावंड शैली। तो अपने अंतिम समय में महाराणा प्रताप जो है वो चावंड में ही आकर रहे थे। इन्होंने इसे अपनी अंतिम राजधानी भी बनाया था और उसके बाद इनके बेटे जो हैं अमर सिंह आते हैं, तो इस शैली को और भी अधिक चरम पर ले जाते हैं। तो अमर सिंह का समय जो है चावंड शैली का स्वर्णकाल कहा जाता है और उद्गम जो है महाराणा प्रताप के समय में हुआ था। 1605 में रागमाला ग्रंथ का चित्रण नासिरुद्दीन ने किया था और यह कहाँ रखा हुआ है? दिल्ली के अजायब घर में रखा हुआ है। अब इस शैली के अंदर आपको क्या पूछा जाएगा कि इस शैली का जो उद्भव है किसके समय का है? महाराणा प्रताप के समय का है। और चावंड शैली का स्वर्ण काल जो है किसके समय माना जाता है? अमर सिंह के समय माना जाता है। और 1605 में रागमाला ग्रंथ का चित्रण नासिरुद्दीन ने किया था। ये चीज आप ध्यान में रखें। तो आज हमने मेवाड़ शैली को पढ़ा है। बहुत अच्छे से आप लोग एक एक शब्द जो है वो याद रखिए। वीडियो में ज़्यादा बड़ा नहीं बनाऊंगी क्योंकि ज़्यादा बड़ा बनाने से आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। चैप्टर जो है वो थोड़ा सा हटके होता है तो उसमें याद रखने में थोड़ी सी परेशानी तो आती है, लेकिन बार बार चीज़ को आप पढ़िए, एक दिन में कम से कम तीन बार जो है इस चीज़ को अपनी आंखों से निकालिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहां हम मारवाड़ शैली को पढ़ेंगे। Thank you.